ताज़े मटर का सीज़न है, ऐसे में मटर पनीर पुलाव बनाना तो बनता है, वो भी वन पॉट में और फिर भी खिले खिले और स्वादिष्ट बनकर तैयार होंगे। ऐसी टिप्स और परफेक्ट मेजरमेंट के साथ जिसे फॉलो करके आप भी ऐसे ही शाही मटर पनीर पुलाव आसानी से घर पर बना पाएंगे। और साथ में हम बनाएंगे वेजिटेबल रायता। तो चलिए शुरू करते हैं इन्हें बनाना। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं श्वेता और स्वागत है आप सभी का मेरे किचन में। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की नई रेसिपी। पनीर पुलाव बनाने के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पे डेढ़ कप चावल और मैं इसे एक बाउल में डाल दूंगी। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे बासमती चावल का यूज़ किया है, इससे हमारे पुलाव बहुत ही अच्छे और लॉन्ग ग्रेन बनेंगे। आप चाहे तो सिंपल चावल भी यूज़ कर सकते हैं, रेगुलर चावल जो हम बनाते हैं, लेकिन पुलाव और बिरयानी में पतले और लंबे राइस ज़्यादा अच्छे लगते हैं, इसलिए आप बासमती चावल का इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब हम इन चावल को एक से दो पानी से अच्छे से धो देंगे ताकि इसकी गंदगी और इसकी डस्ट जो है वो निकल जाएगी। तो देखिए इसमें कितना गंदा पानी निकला है। अब हम इस पानी को निकाल देंगे। मैंने इन चावल को दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो दिया है। अब हम इसे पानी डालकर आधे घंटे के लिए सोक होने के लिए रख लेंगे। ध्यान रहे आधे घंटे से ज़्यादा हमें इन्हें नहीं भिगोना है, वरना चावल की खिचड़ी बन जाएगी। अब गैस पर मैंने एक कढ़ाई रख दी है और उसके अंदर मैं दो टेबलस्पून घी डाल रही हूँ। आप चाहे तो ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी का फ्लेवर पुलाव में बहुत ही अच्छा आता है। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा मैं इसमें 200 ग्राम पनीर ऐड कर दूंगी। तो पनीर को मैंने इस तरह से स्क्वायर शेप में, क्यूब के शेप में कट कर लिया है और मैं इसमें डाल दूंगी। इसे गोल्डन कलर आने तक हमें फ्राई करना है अच्छे से। इन्हें पलटते जाए और चारों तरफ से इन्हें गोल्डन फ्राई कर ले ताकि पनीर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आप चाहे तो पनीर को इसे ज़्यादा छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से गोल्डन कलर आ गया है। बस इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं गोल्डन करना है और मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। तो मैंने सारे पनीर को प्लेट में निकाल लिया है। अब इसे साइड में रख लेंगे हम और इसी कढ़ाई में मैं काजू के टुकड़े डाल दूंगी। तो मैंने यहाँ पे पंद्रह बीस काजू लिए हैं और उनको इस तरह से दो टुकड़ों में कट कर लिया है। अब इन्हें भी हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। हल्का सा गोल्डन कलर आने तक हमें इसे फ्राई करना है। तो अब ये गोल्डन हो चुके हैं, मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। फ्राई करने से काजू की क्रंचीनेस और भी बढ़ जाती है और इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। अब मैं इसी पैन में बटर डाल दूंगी। तो मैंने यहाँ पे दो टेबलस्पून बटर डाला है। साथ ही दो टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे जिससे बटर जलेगा नहीं। अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले डाल देंगे। हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून साबुत धनिया और एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची और पाँच से छः लौंग, सात आठ काली मिर्च और दो तेज पत्ता और दो चुटकी हींग लिया है मैंने और इन्हें हम कढ़ाई में डाल देंगे। लो फ्लेम पर हम इन मसालों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
तो एक मिनट हो गया है इन मसालों को फ्राई करते हुए। अब मैं इसमें प्याज डाल दूँगी। तो मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है और इस तरह से इसे बड़ी साइज़ में कट कर लिया है और इसे भी हम थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज फ्राई करते वक्त गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज हमारे गोल्डन हो चुके हैं। तो अब हम इसमें वन टेबलस्पून अदरक लहसुन की पेस्ट डाल देंगे। अदरक और लहसुन अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। अब हम इन्हें हल्का सा फ्राई कर लेंगे। बस एक मिनट के लिए हमें इसे फ्राई करना है, हल्का सा इसका कच्चापन निकल जाए। अब हम इसमें डाल देंगे चार से पाँच हरी और लाल मिर्च, जिसको मैंने इस तरह से लंबा कट कर लिया है। और आधा कप जितना मैं गाजर डाल दूँगी, जिसे मैंने इस तरह से बड़ा बड़ा कट कर लिया है। साथ ही मैं इसमें एक कप फ्रेश मटर डाल दूँगी। आप चाहे तो फ्रोज़न मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अभी सर्दियों में बहुत ही अच्छे और ताज़े फ्रेश मटर आ रहे हैं, तो इसी का इस्तेमाल करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एक से डेढ़ मिनट तक हम इसे फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और एक चम्मच जितना मैं इसमें गरम मसाला डाल दूँगी। अगर आपके पास बिरयानी मसाला है तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें वन टेबल स्पून जितनी लाल मिर्च डाल दूँगी और साथ ही आधी छोटी चम्मच में हल्दी डाल दूँगी, इससे इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम हल्का सा इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें भिगोए हुए चावल डाल देंगे, जो हमने आधे घंटे के लिए सोक करके रखे थे चावल। तो देखिए बहुत ही अच्छे से ये सोक हो गए हैं। अब हम इन चावल को इसके अंदर डाल देंगे। सोक किए हुए चावल से पुलाव बहुत ही अच्छा और खिला खिला बनता है, एक एक दाना एकदम बिखरा हुआ बनता है। अब हम इन्हें हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम इसमें पनीर डाल देंगे जो हमने फ्राई करके रखा था। पनीर डालने के बाद हम इसमें काजू डाल देंगे और थोड़े से काजू मैं इसमें से बचा लूँगी गार्निशिंग के लिए। अब हम इनको हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए पुलाव का कलर कितना प्यारा लग रहा है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। मैंने यहाँ पे डेढ़ कप चावल लिए थे, तो मैं इसमें डाल दूंगी पौने तीन कप पानी, ढाई कप से थोड़ा सा ज़्यादा। अगर आप कुकर में बना रहे हैं तो सिर्फ ढाई कप ही पानी डालें। अब मैं इसमें एक टेबलस्पून जितना नींबू का रस डाल दूंगी। इससे चावल एक दूसरे से चिपकेंगे नहीं और खिले खिले बनेंगे। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दूंगी। नमक हमने पहले भी डाला था, इसलिए आप ध्यान से डालिएगा। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। अब मैं इसमें फ्लेवर के लिए पुदीना के कुछ पत्ते डाल रही हूँ। फ्रेश पुदीना के कुछ पत्ते मैंने इस तरह से तोड़ के डाल दिए हैं इसमें, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगा। अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और सात से आठ मिनट के लिए हम इसे मीडियम आंच पर पकने देंगे। तो आठ मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका ढक्कन हटा के चेक कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, चावल एकदम खिले खिले और बहुत ही बढ़िया बने हैं।
अब इन्हें हम हल्के हाथों से फिर से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी सब्जियां पूरे पुलाव में मिक्स हो जाए। अब लास्ट में हम इसमें डाल देंगे एक टेबलस्पून देसी घी, जिससे इसकी शाइन बहुत ही बढ़िया आएगी और इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। देख सकते हैं फ्रेंड्स आप कितने अच्छे और खिले खिले चावल हमारे बने हैं। बहुत ही अच्छा पुलाव बनकर तैयार हुआ है। तो अब हम फटाफट इसके साथ खाए जाने वाला मिक्स वेजिटेबल रायता बना देंगे। तो उसके लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ डेढ़ कप दही। ये फ्रेश दही है और घर का बना हुआ दही है। आप चाहे तो मार्केट का दही भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्का सा दही खट्टा है, इसलिए मैं इसमें आधा कप दूध डाल दूंगी, जिससे इसका खट्टापन कम हो जाए। अब मैं इसमें एक चौथाई कप बारीक कट की हुई ककड़ी मिला लूँगी और एक चौथाई कप ही मैं इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल दूंगी। एक चौथाई कप ही मैं इसमें ग्रेट की हुई गाजर डाल दूंगी। आप इसमें टमाटर भी ऐड कर सकते हैं। तो अब रायते को टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें कुछ मसाले डाल देंगे। तो मैं इसमें आधी छोटी चम्मच पुदीना का पाउडर डाल दूंगी, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला डाल दूंगी, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधी छोटी चम्मच ही काला नमक और एक चम्मच इसमें सफ़ेद नमक डाल दूंगी। सबको हम दही में डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स बहुत ही इजी है ये मिक्स वेजिटेबल रायता और बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाता है। इसे आप पूरी, पराठा, चपाती, पुलाव या बिरयानी किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और ज़बरदस्त लगता है ये। अब मैं इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल दूंगी। बहुत सारे वेजिटेबल्स होने की वजह से बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी बना है ये। अब इसे गार्निश करने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा रेड मिर्ची और कुछ धनिया के पत्ते डाल दूंगी और लास्ट में मैं इसे पुदीना के पत्ते से गार्निश कर लूँगी। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप कितना झटपट बनकर तैयार हो गया है हमारा रायता और खाने में इतना लाजवाब है कि पूछिए ही मत। तो फ्रेंड्स पुलाव को भी मैंने एक प्लेट में सर्व कर लिया है और इसे मैं काजू के टुकड़ों से गार्निश कर लूँगी। ये वही रोस्ट किए हुए काजू है जो थोड़े से मैंने गार्निशिंग के लिए बचा लिए थे। अब मैं थोड़े से हरी धनिया के पत्ते इस पर डाल दूंगी। होटल और ढाबा स्टाइल पुलाव बनकर तैयार हो गया है, वो भी घर पर। इसे आप रायते के साथ एंजॉय करें या बिना रायते के भी ये बहुत ही अच्छा लगता है। रेसिपी अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thank you.